नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम्स और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि आपकी त्वचा पर छोटे-छोटे पानी से भरे दाने हो जाते हैं कि यहाँ पे जो हम डायग्राम में देख रहे हैं इस तरह से पानी से भरे दाने जो है वो स्किन के ऊपर देखने को मिलते हैं। दूसरा सिम्टम हम देखें तो त्वचा पर पित्ती, छाले या फिर फुंसियों के निशान देखने को मिलते हैं। तीसरा प्रॉब्लम हम देखें तो बहुत ज़्यादा तेज़ जो है वो खुजली होती है। और चौथा प्रॉब्लम हम देखें तो पूरे शरीर में खुजली और इस तरह से लाल लाल जो है वो धब्बे होना शुरू हो जाते हैं। तो ये जो सभी सिम्टम्स है प्रॉब्लम के, तो वो इंडिकेट करते हैं कि chickenpox की बीमारी हो सकती है। तो चलिए सीखते हैं डिटेल में chickenpox के बारे में कि जिसको सिंपल लैंग्वेज में चेचक भी कहा जाता है या फिर आ, माता आने की बीमारी भी उसको कहा जाता है या फिर माता निकलने की बीमारी भी उसको कहा जाता है। तो सीखते हैं डिटेल में ये प्रॉब्लम के बारे में और जानेंगे कि कैसे हम ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो इसके अलग-अलग जो नाम है वो सबसे पहले जान लेते हैं। उसको बड़ी माता, शीतला, चेचक भी कहा जाता है कि एक विषाणु जनित रोग है, मतलब कि जो chickenpox वायरस है उसके कारण ये प्रॉब्लम हो सकता है कि ज़्यादातर लोग माता के नाम से जानते हैं और एक बेहद ही तेज़ी से फैलने वाला वायरल संक्रमण है, मतलब कि एक टाइप का वायरल इन्फेक्शन ही है कि जो chickenpox वायरस के कारण कहा जाता है और सिंपल लैंग्वेज में उसको माता निकलना कहा जाता है। तो जो वायरस है उसका नाम है chickenpox वायरस की जो हाईली कॉन्टेजियस डिसीज है और जो वायरस रिस्पॉन्सिबल उसका नाम है वेरिसेला जोस्टर वायरस की, जिसको शॉर्ट में वी जेड वी कहा जाता है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो वायरस है किसी भी तरीके से आपके शरीर में फैल सकता है और मेन जो उसका रूट है वो है रेस्पिरेटरी रूट, मतलब कि जब भी हम ब्रीथिंग करते हैं तो ब्रीथिंग के दौरान हमारी एयर के थ्रू ये वायरस आपकी बॉडी में एंटर करता है और फिर बॉडी में जाके उसका मल्टीप्लिकेशन होता है उसके इंक्यूबेशन पीरियड में, और फिर आ, उसका जो सिम्टम्स है वो हमारे स्किन के ऊपर देखने को मिलते हैं कि जो स्किन लेसन देखने को मिलते हैं। जैसे कि अभी आगे हमने बात की कि पानी से भरे हुए दाने देखने को मिलते हैं, तो स्किन का सबसे ऊपरी लेयर है कि जिसको हम एपिडर्मिस कहते हैं, तो वहाँ पे ये देखने को मिलते हैं। तो और स्प्रेड कैसे होता है, तो जब किसी को डायरेक्टली कांटेक्ट होता है कि जिसको chickenpox है उसके कांटेक्ट में आने से हो सकता है, फिर ब्रीथिंग से फैल सकता है, मतलब कि इन्फेक्टेड पर्सन के पास आप हो और उसके ब्रीथिंग के थ्रू भी दूसरे व्यक्ति को ये फैल सकता है। और कांटेक्ट विद फ्लूइड, जैसे कि इन्फेक्टेड कोई चिल्ड्रन है उसके आइज़ के कोई सिक्रेशंस है, नोज़ या फिर माउथ, तो इस तरह से chickenpox की बीमारी फैल सकते हैं। मतलब कि स्पेशली इस तरह से मान लो कि ये वाला पर्सन जो है वो इन्फेक्टेड है, ठीक है, और ये इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में जब आप आते हैं, क्लोज कांटेक्ट में, तो ये प्रॉब्लम दूसरे पर्सन के अंदर भी फैलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये जो बीमारी में स्टार्टिंग में सिर्फ छोटा सा बॉयल या रैशेस जैसा होता है कि यहाँ पे आप देखते हो कि जैसे जैसे वायरस अपना मल्टीप्लिकेशन करने लगता है और जैसे जैसे उसकी ग्रोथ होने लगती है आपके बॉडी के अंदर, तो स्किन के ऊपर इस तरह से जो है वो छोटे छोटे बॉयल या फिर रैशेस बनते हैं। फिर डे बाय डे उसका साइज़ जो है वो बढ़ने लगता है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि उसकी साइज़ बढ़ रही है। फिर आगे जाके क्या होता है, उसके अंदर पानी भरता है और कुछ दिनों के बाद वो ब्रेक भी हो जाते हैं और इस तरह से ये देखने को मिले तो वहाँ पे निशान पड़ना जो है वो शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब हमारी बुक भी अवेलेबल है, डिसीज एंड ट्रीटमेंट, बीमारियाँ और उनका उपचार। तो ये जो बुक है उसको आप PRURCHASE कर सकते हैं। तो ये बुक को PRURCHASE करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं ये वाले नंबर पे। तो बुक जो है वो कम्प्लीटली कलर बुक है। यहाँ पे जो आप उसका वीडियो देख रहे हैं कि मल्टी कलर बुक है कि जिसके अंदर सभी पेजेस कलर है और सभी बीमारियों के बारे में डिटेल में आपको जानकारी दी गई है। तो ये बुक को ज़रूर से PRURCHASE करें। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या फिर डायरेक्टली आप हमें ये नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो बुक को ऑर्डर करने के लिए ज़रूर से व्हाट्सएप करें। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं आगे chickenpox के बारे में। तो जो कॉजेज है वेरिसेला जोस्टर वायरस है और स्पेशली ऐसे लोगों को ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है कि जिनकी इम्यूनिटी काफ़ी ज़्यादा कम है और chickenpox जो है वो ट्रांसमिटेड होता है person to person from directly touching the blister, saliva और म्यूकस ऑफ इन्फेक्टेड पर्सन में कि जो पर्सन को इन्फेक्शन है और उसके कोई ब्लिस्टर्स को डायरेक्टली आप टच कर लेते हैं, सलाइवा के कांटेक्ट में आते हैं आप उसके या फिर उसके म्यूकस के कांटेक्ट में आते हैं, तो वो वायरस आपके शरीर में भी एंटर हो सकता है और आपको भी आगे जाके ये प्रॉब्लम हो सकती है। सिम्टम्स हम देखें तो फीवर होता है सबसे पहले यहाँ पे और 102 डिग्री या फिर उससे भी हाई फीवर देखने को मिलता है। आप काफ़ी थकावट फील करते हैं, सिर दर्द रहता है, पेट में दर्द रहता है, जो रेड ब्लिस्टर्स बन जाते हैं यहाँ पे, इस तरह से स्किन के ऊपर ब्लिस्टर्स बन जाते हैं और ब्लिस्टर जो है वो जैसे जैसे आगे बढ़ती जाती है बीमारी वो क्लाउडी बनने जाते हैं और फिर स्कैब की तरह वो दिखते हैं। फिर स्किन के ऊपर रैशेज होना, इचिंग हो सकती है आपको, स्पेशली जैसे एक्जिमा के अंदर हम इचिंग होती है उस टाइप की इचिंग हो सकती है। कफिंग भी होता है कुछ लोगों को, फटीग, कमजोरी, भूख ना लगना, red spot and hard crust, कि जैसे इस तरह से जो ब्लिस्टर बन जाते हैं स्किन के ऊपर, तो ये सब उसके लक्षण हैं। अब बात करते हैं डायग्नोसिस की, तो डायरेक्टली फिजिकल एग्जामिनेशन से ही पता चल जाता है कि जो भी पर्सन को ये सिम्टम्स हुए हैं उसको जब आप चेक करते हैं फिजिकली तो ये कंफर्म हो जाता है। फिर ब्लड टेस्ट किया जाता है कंफर्म करने के लिए कि कौन से वायरस के कारण ये कि chickenpox है या फिर कोई दूसरा वायरस है कि जिससे ये प्रॉब्लम हो रही है, तो स्पेशली ब्लड टेस्ट किया जाता है। तीसरा जो साइन एंड सिम्टम्स के बेसिस पे कि स्पेशली ये जो स्किन ऊपर ऊपर ये जो दाने बने हैं, ब्लिस्टर्स बने हैं, उसको चेक किया जाता है और जोस्टर वायरस किट से भी टेस्ट पॉजिटिव है या नेगेटिव है वो चेक किया जाता है। अब बात करते हैं प्रिवेंशन की कि ये बीमारी से कैसे बच सकते हैं। तो स्पेशली इम्यूनाइजेशन जो शेड्यूल होता है स्पेशली कि बच्चों को जो वैक्सीनेशन दी जाती है या फिर एडल्ट एज में भी उसकी वैक्सीनेशन दी जाती है, तो इसकी आप यहाँ पे ये चार्ट में डिटेल देख सकते हैं कि एज वाइज जो है वो इसकी जो वैक्सीन है वो लगाई जाती है और इसके थ्रू आप जो है वो ये बीमारी से बच सकते हैं। जैसे कि कोरोना वायरस के दौरान सभी ने वैक्सीनेशन करवाया था, सेम ऐसे ही chickenpox के लिए भी वैक्सीन अवेलेबल है। अब देखते हैं ट्रीटमेंट ऑप्शंस कि मान लो कि किसी को ये प्रॉब्लम होती है तो उसको सॉल्व कैसे किया जाए। तो कुछ होम रेमेडीज़ है, जैसे कि कूल बाथ लेना ज़रूरी है, कैलेमाइन लोशन लगा सकते हैं, पैरासीटामोल दिया जा सकता है अगर फीवर है तो, और एंटीहिस्टामाइंस के ऑप्शन हमारे पास रहते हैं ईचिंग एंड रैशेस के लिए, और एंटीवायरल ड्रग्स की जो स्पेशली वायरस के लिए कि जो वेरिसेला जोस्टर वायरस है। तो होम रेमेडीज़ में सबसे पहले ये है कि आपको खुजली नहीं करनी है, कि जहाँ पे आपको ये ब्लिस्टर्स हुए वहाँ पे ईचिंग ना करें, पानी का अधिक सेवन करें, मतलब कि पानी ज़्यादा पीना चाहिए, एटलीस्ट तीन चार लीटर जितना पानी जो है वो आपको पीना चाहिए। दही लेना चाहिए, अदरक है, लहसुन है, शहद है, हल्दी वगैरह का सेवन करना चाहिए। और स्पेशली ये ध्यान रखना है कि जो मसालेदार चीज़ें हैं, फ्राई की हुई तेल में चीज़ें हैं जैसे कि नमकीन वगैरह को अवॉइड करें। ये सब बेस्ट रहेगा कि खुजली ना करें, पानी ज़्यादा पिए, दही खा सकते हैं, अदरक, लहसुन, शहद, हल्दी वगैरह ले सकते हैं, जिससे आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी और इम्यूनिटी बढ़ेगी तो ये प्रॉब्लम जो है वो जल्दी से ठीक होगा। कूल बाथ मतलब कि जो ठंडा पानी होता है, ऐसे पानी से नहाना चाहिए कि जिससे काफ़ी अच्छा फील करें। Even uncooked oatmeal in water during cool की जो ओटमील बाथ जिसको हम कहते हैं, या फिर उसके अंदर बेकिंग सोडा या फिर एल्यूमिनियम एसिटेट भी डाल सकते हैं वो पानी के अंदर नहाने से पहले। फिर कैलेमाइन लोशन लगाना काफ़ी अच्छा रहेगा, बिकॉज़ कई बार क्या होता है कि जो ब्लिस्टर्स होते हैं वहाँ पे जलन होती है, ईचिंग जैसा भी होता है और काफ़ी अनकंफर्टेबल आप फील करते हैं। तो उस वक्त जो ईचिंग हो रहे हैं और जो रैशेज है उसके लिए कैलेमाइन लोशन जो है एक बहुत अच्छा ऑप्शन बनता है कि जो दिन में दो या तीन बार आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे फिर से मैं आपको रिमाइंडर दे दूँ कि जो हमारी बुक है उसको आप ज़रूर से ऑर्डर कर सकते हैं, बीमारियाँ और उनका उपचार। तो अभी ऑफर में आपको ये प्राइस में आपको ये बुक मिल रही है, तो ये बुक को ऑर्डर करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो ये वाला जो नंबर है उस पर स्पेशली आप व्हाट्सएप करें बुक लेने के लिए। आगे बढ़ते हैं, ट्रीटमेंट का जो चौथा ऑप्शन है वो है एंटीहिस्टामाइंस की, जो स्पेशली ईचिंग एंड रैशेस के लिए, जिसके अंदर फेक्सोफेनाडिन का ऑप्शन रहता है, सेट्रिजिन है, डाइफिनहाइड्रामाइन और लोराटाडिन के, जिसके एक या दो टैबलेट खासकर दिन में लेने चाहिए कि जिससे ईचिंग ना हो। पांचवा ऑप्शन यहाँ पे बनता है पैरासीटामोल का, बिकॉज आगे जो हमने सिम्टम्स में देखा कि chickenpox के अंदर फीवर भी होता है और वो फीवर काफ़ी हाई रहता है, हंड्रेड प्लस डिग्री रहता है। तो पैरासीटामोल सबसे बेस्ट रहेगा कि जिसके एक टैबलेट दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार भी पेशेंट यूज़ कर सकता है। छठा ऑप्शन है एंटीवायरल ड्रग्स का, कि अगर कंडीशन काफ़ी सीवियर हो रही है तो जो एक्सपर्ट्स हैं वो यूज़ कर सकते हैं एसाइक्लोविर, वालासाइक्लोविर या फिर फेमसाइक्लोविर जैसे एंटीवायरल मेडिकेशंस। तो ये सब अलग अलग है ट्रीटमेंट ऑप्शंस। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगा कि जिसके अंदर मैंने आपको काफ़ी अच्छा नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन दी है, तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी आप ज़रूर से देखें। So good luck.